हेलो दोस्तों, आज हम बनाएँगे सूजी का हलवा। सूजी के हलवे को आप किसी भी पूजा के लिए, भोग के लिए या व्रत त्यौहार में बना सकते हैं। एक तो खाने में भी बहुत टेस्टी लगता है, फटाफट बन के तैयार हो जाता है। तो आज की इस वीडियो में मैं आपके साथ परफेक्ट मेजरमेंट के साथ इसको बनाना बताऊँगी। उम्मीद करती हूँ आपको रेसिपी अच्छी लगेगी। अच्छी लगे तो लाइक कर दें, चैनल पर पहली बार आएँ तो प्लीज़ प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो आइए इसको बनाना शुरू करते हैं। सबसे पहले हलवा बनाने के लिए आप कोई भी कटोरी या कप सेट कर लें। तो मैंने एक कटोरी ले ली है और इसी कटोरी से अब हम सारे मेजरमेंट करेंगे। तो मैं ये दो कटोरी यहाँ पे सूजी लूँगी। सूजी आप मोटी या बारीक वाली कोई सी भी ले सकते हैं। अगर आपके पास ज़्यादा मोटी वाली है तो आप उसको हल्का सा मिक्सी में डाल के चर्न कर सकते हैं। तो दो कटोरी हमने ले ली है सूजी। अब दो कटोरी सूजी के लिए हमें दो कटोरी घी लगेगा। देखिए सूजी के हलवे में क्या होता है, तीन चीज़ें बिल्कुल इक्वल मात्रा में जाती है। अगर आप ट्रेडिशनल बिल्कुल उसको बना रहे हैं तो, जैसे कि चीनी, घी और सूजी, ये तीनों बराबर बराबर मात्रा में जाते हैं। मैं दो कटोरी के साथ बना रही हूँ, आप एक कटोरी के साथ बना सकते हैं। जितना मतलब आपको रिक्वायर्ड है उतना आप हलवा बना सकते हैं। और एकदम शुद्ध देसी जो घी होता है उसी से हम हलवा बनाएंगे, बहुत टेस्टी बनता है ये। तो ये देखिए दो कटोरी हमने भर के घी ले लिया है। अब गैस की फ्लेम को हम ऑन कर देंगे और लो टू मीडियम फ्लेम पे धीरे धीरे हमें सूजी को भूनना है। बिल्कुल जल्दबाजी नहीं करेंगे सूजी को भूनते हुए, क्योंकि हमें सूजी को अंदर तक पकाना है ताकि बढ़िया से अंदर से सिक जाए, फूल जाए, बढ़िया से सूजी कच्ची ना रहे। और चलाने का हमें ध्यान रखना है। ये एक चम्मच देखिए मैंने घी बचा लिया था, जो दो कटोरी हमने लिया था उसमें से, इसको हम बाद में डालेंगे। जब हलवे की भुनाई करेंगे ना सबसे लास्ट में, उस टाइम पे ये घी हम यूज करेंगे। और साथ ही मैंने देखिए यहाँ पे शुगर सिरप बनना रख दिया है। तो छः कटोरी मैंने यहाँ पे पानी लिया था, उसी कटोरी से जिससे हमने सूजी ली थी। पानी हमेशा तीन गुना जाता है। छः की जगह आप साढ़े छः कटोरी भी ले सकते हैं, लेकिन इससे कम आपको पानी नहीं लगेगा। अगर आपने थोड़ा पानी डाला तो क्या होगा, आपका जो हलवा है वो बिखरने लग जाएगा। और जब एक बार इसमें उबाल आ जाए तो आप गैस का फ्लेम बंद कर दें। तो सिरप हमारा बनके तैयार हो गया। अब चलते हैं दोबारा से अपनी सूजी की तरफ। धीरे धीरे जब देखिए भुन रही है ना, तो इसमें से बहुत अच्छा अरोमा भी आ रहा है और इसका हल्का हल्का देखिए कलर भी चेंज होता जा रहा है। प्रसाद के लिए जो हलवा बनता है ना, वो अच्छा डार्क कलर का होता है और वही ज़्यादा अच्छा लगता है खाने में। वैसे तो आजकल जो सूजी है वो रोस्टेड आती है, तो बहुत सारे लोग बहुत कम भी भूनते हैं।
लेकिन मैं बिल्कुल अच्छा वही वाला जो लाल लाल सा कलर होता है ना हलवे का, वैसा ही बनाऊँगी, बिल्कुल ऑथेंटिक। साइड में से भी सूजी को थोड़ा थोड़ा इस तरह से उतारते रहेंगे बीच बीच में, ताकि ये भी सिक जाए बढ़िया से, कहीं से भी कच्ची ना रहे। और एक पहचान और है, जैसे जैसे अब सूजी भुनेगी ना, क्या होगा, सूजी में से ऊपर से आपको घी दिखने लग जाएगा। कलर तो इसका चेंज हो ही जाएगा, साथ के साथ ये घी जो है ना, सूजी ने जो सारा सोख लिया था वो सारा ऊपर की तरफ आ जाएगा। सूजी अपना पूरा घी अब रिलीज़ कर देगी। ये एक पहचान होती है सूजी भुनने की। 10 से 12 मिनट का समय लग जाता है पूरे पेशेंस के साथ, और धीरे धीरे इसको भूनिए, बिल्कुल भी जल्दबाजी नहीं करनी है। लो टू मीडियम फ्लेम पे ही आपको सूजी को रोस्ट करना है। नीचे तक इसको चलाते जाएंगे, कहीं से भी सूजी हमारी जले ना। इस वीडियो में मैंने सारा प्रोसेस दिखाया है हलवा बनाने का, इसलिए थोड़ा सा ये वीडियो जो है लंबा हो गया है। मैं चाहती हूँ कि आप एक एक स्टेप देखें कि कैसे सूजी धीरे धीरे अपना कलर चेंज करती है, एकदम वाइट से कैसे थोड़ी सी ब्राउन और फिर थोड़ा डार्क ब्राउन जैसा इसका रियल हलवे का कलर होता है ना, वो वाला कलर आ जाता है। तो बस सूजी अभी हमारी भुनने पे ही है, बहुत अच्छी इसमें से खुशबू आ रही है जैसी कि हलवे में से आती है। और 12-13 मिनट के बाद देखिए इस तरह का कलर आ गया सूजी का। पूरा घी, जैसे मैंने आपको पहले भी बताया था, देखिए ऊपर से आप देख सकते हैं सारा घी साइडों में निकल चुका है सूजी से। अभी थोड़ा सा और डार्क करेंगे इसको। इस टाइम पे वैसे सूजी भुन गई है, लेकिन प्रसाद वाला हलवा बना रहे हैं ना, तो इसलिए थोड़ा सा इसको डार्क ही करेंगे। और गैस का फ्लेम हमने क्योंकि लो पे रखा है तो इसमें बिल्कुल भी कोई कड़वापन नहीं आएगा, हलवा बिल्कुल जलता नहीं है, एकदम परफेक्ट बन के तैयार होता है। बस अब हमारी सूजी भुन के बिल्कुल तैयार है। अब हमने जो ड्राई फ्रूट काट के रखे थे, काजू बादाम, वो हम हल्का सा कुछ सेकंड के लिए रोस्ट कर लेंगे। आप चाहें तो अलग से भी एक चम्मच घी में इनको रोस्ट कर सकते हैं, लेकिन मैं इसी टाइम पे करती हूँ। और जब काजू बादाम पे हल्का हल्का गोल्डन कलर आ जाएगा तब इसमें एक किशमिश डाल देंगे। ड्राई फ्रूट आप अपने मनपसंद इसमें कोई भी ऐड कर सकते हैं। वैसे सूजी का जो देसी घी का हलवा बनता है उसमें अगर ड्राई फ्रूट ना भी डालो तो भी वो मज़ेदार ही बनता है खाने में। तो नट्स भी हमारे हल्के हल्के भुन गए हैं। अब जो हमने चाशनी बना के रखी थी वो डाल देंगे, थोड़ी थोड़ी करके डालेंगे। और अब हलवा बहुत जल्दी बन जाएगा क्योंकि हमने पानी जो है वो गर्म कर लिया है ना, हमने चाशनी बना ली है। अगर इसमें आप ठंडा पानी डालेंगे ना तो हलवा आपका फिर और थोड़ा लंबा टाइम ले लेता है बनने में। लेकिन इस तरह से अगर आप चीनी और पानी को गर्म करके मतलब घोल के बना देंगे ना तो फटाफट से आपका हलवा बन जाएगा, क्योंकि सूजी भी गर्म है इस टाइम पे और जो हमारा सिरप है ये भी गर्म है।
और ये देखिए कितनी जल्दी सारा का सारा पानी उड़ गया है। मतलब जो सूजी है ना, इसने पूरा पानी एब्जॉर्ब कर लिया है, पूरा पानी सोख लिया है। अब गैस की फ्लेम को आप हाई पे कर दें और इस तरह से इसको चलाते हुए मिक्स करते जाएँ। ये थोड़े थोड़े बबल्स आते हैं, देखिए इस तरह से बुलबुले से आते हैं जब सूजी गाढ़ी होती जाती है ना, तो इस टाइम पे आप थोड़ा केयरफुल रहें। देख रहे हैं आप कितनी जल्दी सारा पानी उड़ गया है। सूजी बहुत जल्दी सारा जो पानी होता है ना, उसको अपने अंदर सोख लेती है। एकदम परफेक्ट कलर आया है हलवे का, बहुत शानदार लग रहा है देखने में भी और खुशबू तो क्या ही आ रही है इसकी। लास्ट में आपको दो तीन मिनट इसको ज़रूर भूनना है। लास्ट की जो भुनाई होती है ना, वो हलवे का टेस्ट और ज़्यादा बढ़ा देती है। जो हमने घी बचा के रखा था ना, यहाँ पे आप उसको डाल लें थोड़े से को, एक चम्मच के जितना, और फिर इसको भूनें। लास्ट में ये जो एक चम्मच घी है ना, ये बहुत बड़ा मैजिक करता है हलवे में। ये देखिए बन गया ना एकदम परफेक्ट, जैसा हमें मंदिर या फिर गुरुद्वारे में मिलता है वैसे ही कलर का हलवा। ना बहुत ज़्यादा मेहनत लगी है और झटपट बन गया। और बनाना भी कितना आसान है ये भी आप सबने देखा। वैसे देखिए सूजी का हलवा हर किसी को बनाना आता है। थोड़े थोड़े चेंजेज करके, थोड़ी थोड़ी नई नई एक्सपेरिमेंट करके आप उसी चीज़ को और ज़्यादा स्वादिष्ट और ज़्यादा अच्छा बना सकते हैं। तो एकदम परफेक्ट माप के साथ इसको हमने बनाया है, बहुत ज़्यादा स्वादिष्ट बनाया है। और ये वाला हलवा ना बहुत ज़्यादा दाने दाने से नहीं बिखरते हैं जब ये ठंडा हो जाता है। कई बार आपने देखा होगा सूजी का हलवा हम बनाते हैं और उसके दाने दाने से बिखर जाते हैं, मतलब वो पूरा बिखरा बिखरा हो जाता है। तो उसमें क्या होता है, पानी अगर आप कम डालते हैं तो फिर वो सूजी बाद में बिखरने लग जाती है। तो हलवा तो बन गया है, देखने में भी बहुत ही ज़्यादा सुंदर लग रहा है। ऊपर से थोड़े से हम ये कटे हुए बादाम, थोड़े से पिस्ता, कुछ धागे केसर के डाल के इसको गार्निश कर देंगे ताकि और ज़्यादा सुंदर लगे ये। थोड़ी सी किशमिश ऊपर से भी डालेंगे क्योंकि अभी हम जो हमारा हलवा है ना ये बहुत ज़्यादा गर्म है तो ये भी फूल जाएँगी अच्छे से। अब हमने गैस को बंद कर दिया है, पर क्योंकि हलवा गर्म है तो इसमें से देखिए कितनी अच्छी ये भाप आ रही है।
तो दोस्तों, देखने में ये हलवा जितना ज़्यादा अच्छा लग रहा है ना, खाने में भी उतना ही ज़्यादा स्वादिष्ट बना है। इसे आप अष्टमी नवमी के माता के भोग के लिए, दशहरे के लिए या फिर दिवाली पे किसी भी दिन बना सकते हैं। बहुत ज़्यादा टेस्टी लगता है, जल्दी सी बन जाता है और एकदम शुद्ध घर का मतलब कोई इसमें मिलावट नहीं। मुझे ये सबसे अच्छी मिठाई लगती है, खास करके त्योहारों के टाइम पे। तो आज के लिए दोस्तों इतना ही। जल्दी मिलेंगे एक और नई रेसिपी के साथ। तब तक के लिए आप सभी को गुड बाय। खुश रहें, स्वस्थ रहें।